तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए आज हम लोग पढ़ेंगे सब स्टेशन, ठीक है। सब स्टेशन पढ़ेंगे, सब स्टेशन के बारे में जानेंगे, सब स्टेशन क्या होता है और सब स्टेशन में क्या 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 लगे होते हैं, उसके इक्विपमेंट के बारे में, ठीक है ना। तो सब स्टेशन होता क्या है इसके पहले मैं इसके बारे में जाने हम लोग। तो सब स्टेशन क्या है, मतलब सब स्टेशन उपकरणों का एक सम्मिलित रूप होता है। सब स्टेशन क्या होता है, उपकरणों का एक सम्मिलित रूप होता है, जहाँ पर जानते हैं, जहाँ पर विद्युत ऊर्जा में किसी प्रकार का रूपांतरण या नियंत्रण किया जाता है। क्लियर बात समझ आई? मतलब सब स्टेशन उपकरणों का एक सम्मिलित रूप होता है जहाँ पर ऊर्जा में किसी प्रकार का रूपांतरण या नियंत्रण किया जाता है, उसे हम सब स्टेशन कहते हैं। सब स्टेशन पर कुछ काम होते हैं, जैसे वोल्टता को उच्च या कम करना, मतलब अधिक करना या कम करना, जैसे परिपथों को ऑन करना, ऑफ करना, आवृत्ति का परिवर्तन, शक्ति गुणा शक्ति गुणा गुणांक में सुरक्षा करना, सुधार करना, हाँ फीडर फीडर जो होते हैं उसको प्रचालित करना, एसी को डीसी में रूपांतरित करना, ये सब काम होते हैं सब स्टेशन के। ये सब काम होते हैं सब स्टेशन के। क्लियर बात में आई? ये होते हैं सब स्टेशन। अब सब स्टेशन पर क्या क्या लगे होते हैं, अब उन सभी उपकरणों के बारे में जानेंगे, ठीक है, बारी बारी से, ठीक है। तो चलिए उपकरणों को मैं जानने से पहले एक चीज़ मैं आप लोग से कह देना चाहता हूँ कि अभी तक जो नए बच्चे आए हैं चैनल पर, वो चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और बेल आइकन दबा लें, जिससे कि अगला नो, नोटिफिकेशन वीडियो का आपको पहले ही मिल जाए, ठीक है। तो एक चीज़ मैं आप लोग से कह, कहना चाहता हूँ और बात कि देखिए, ये जो हम लोग ड्राइंग पढ़ रहे हैं, ड्राइंग में ये इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिकल सेकेंड ईयर और इलेक्ट्रिकल फाइनल ईयर दोनों लोग, दोनों के लिए ये है। इस बार इलेक्ट्रिकल सेकेंड ईयर में थोड़ा सा ये जो चैप्टर है नया आया है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल फाइनल ईयर में तो था ही, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल सेकेंड ईयर वाले भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा इस चैप्टर इस चैप्टर को, ठीक है। तो चलिए आते शुरू करते हैं। तो देखिए दिया गया है पहला इक्विपमेंट का नाम देखे हम तो लिखे हैं, आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा बस बार, ठीक ना। बसबार, बसबार क्या होता है आप भी पढ़ सकते हैं, पर हम पढ़ के आपको सुनाते हैं, सुनिए ध्यान से। देखिए, बसबार एक एल्युमिनियम या तांबे की वर्गाकार, आयताकार, हाँ, नली आकार की, ठोस आकार की, हाँ, लड़ीदार चालक का बना होता है। ठीक है, इस बसबार से, हाँ, इस बसबार से कई संयोजन, संयोजन किए जाते हैं, जिसको आवश्यकता अनुसार ऑन ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, ये बसबार होता है। बसबार क्या है? ये एल्युमिनियम या कॉपर का आयताकार, वृत्ताकार और ठोस आकार का लड़ीदार चालक होता है। तो देखिए, एक इसके बारे में आपको मैं समझा दूं, समझाने का मतलब ये हुआ कि देखिए यहाँ पर आपका पोस्ट इंसुलेटर हो गया, ठीक है, यहाँ पर आपका पोस्ट इंसुलेटर हो गया, ठीक है, यहाँ पोस्ट पोस्ट इंसुलेटर हो गया आपके पावर हाउस में, ठीक है ना। ठीक है, ये कहाँ पर रहता है? एक ये हमारा एक बे होता है, उसी बे के ऊपर टीका रहता है ऐसे, ठीक है। तो सपोज करते हैं पहले फ़िलहाल में हम क्या है, पोस्ट इंसुलेटर है उसी के ऊपर, तो यहाँ देखिए यहाँ से यहाँ तार बांध लेते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारा ये हमारा एक छोटा सा बस बार बन जाता है। यदि हम एक्चुअल कंडीशन में देखें बस बार में तो क्या होता है, ये हमारा पोल हो गया, ये हमारा जालीदार पोल हो गया, ये हमारा जालीदार पोल हो गया, ठीक है, जालीदार पोल हो गया। और इस जालीदार पोल में अब देखिए ये हमारा होता है बे, बे बना होता है, ठीक है, एक जालीदार पोल यहाँ पे हो गया, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर बे बना होता है, बे समझते हैं, ये हमारा बे होता है, यहाँ भी हम एक बे बना लेते हैं, हम्म, ये आपका बे हो गया, ठीक है। तो देखिए इसी बे में, ये बे आप देख रहे हैं ना, तो इसी बे में आप, आपके लिए, आपके लिए इसी बे में क्या होता है कि डिस्क इंसुलेटर फंसाने का एक सिस्टम बना होता है, ठीक है। और इस बे में भी आपको डिस्क इंसुलेटर फंसाने का सिस्टम होता है, ठीक है, आप फंसा सकते हैं। और यहाँ से एक तार ऐसे इन दोनों के बीच में बांध देते हैं। उसी प्रकार से दूसरे, दूसरा बे, मतलब दूसरा हम डिस्क लेते हैं और यहाँ पर दूसरा डिस्क लेते हैं, डिस्क हो गया और यहाँ पर डिस्क हो गया, फिर यहाँ से भी तार। इसी प्रकार तीसरा भी ले लेते हैं, तो तीसरा को भी हम बांध लेते हैं। तो आर वाई बी, ठीक ना, आर वाई बी के तीन हमारे क्या हो गए, ये यही हमारा बस बार हो गया, यही हमारा बस बार हो गया। अब देखिए सपोज करिए यहाँ से इनकमिंग हुई, ठीक है, यहाँ से क्या हो रही है, इनकमिंग हुई, ठीक है, ये इनकमिंग हो गई। और क्या हुआ कि आउटगोइंग करना है तो यहाँ से क्या होगा, आउटगोइंग हो जाएगा। एक तार यहाँ से, एक तार यहाँ से, एक तार यहाँ से। यदि और भी चाहिए सर्किट तो इसी में जोड़ करके एक तार यहाँ से, एक तार यहाँ से, एक तार यहाँ से, तो एक यहाँ से हो गया, एक सर्किट ये हो गया, एक सर्किट ये हो जाएगा, दो सर्किट निकल गए। तीन तार, तीन सर्किट चाहिए तो तीन सर्किट भी आप निकाल लीजिए। थोड़ा सा ये बस बार बड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा, ठीक है ना। मतलब सिस्टम तो समझ में आया कि बस बार क्या है। तो देखिए बस बार हमारा क्या है, यही हमारा बस बार है। ये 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 जो तार दिख रहा होगा, ये तार जो है, इसी तार को बस बार करते हैं। ये तार किसका होता है, एल्युमिनियम का या कॉपर का होता है। ये कैसा होता है, देखिए ये जो पावर हाउस देखे होंगे, वो पावर हाउस में आप, आप देखेंगे तो लड़ीदार चालक का बना होता है। किसका बना होता है, लड़ीदार चालक का होता, बना होता है। लेकिन आप लोग डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में देखे होंगे तो डिस्ट्रीब्यूशन जो डीबी होता है, कहते हम बार बार बताए हैं, जो डीबी होता है इसमें भी बस बार होता है। तो ये यहाँ पर आप देखे होंगे तो यहाँ पर होता है आयताकार बस बार। कैसा बस बार होता है, यहाँ पर आयताकार बस बार होता है, ठीक है, जिसमें हम मतलब आर वाई बी जो होता है हमारा, यहाँ फेस जोड़ देते हैं, यहाँ सर्किट निकालते थे ना, वो चीज़ें, ठीक है। और एक चीज़ आपको देखें दे, देखेंगे जो पावर हाउस में जाएंगे कंट्रोल रूम में, तो कंट्रोल रूम में देखे होंगे पैनल लगे होते हैं, हाँ, जिससे हम स्विच को ऑन ऑन ऑफ करते रहते हैं ना, कि यहाँ की लाइन ये, यहाँ के फीडर है, यहाँ का फीडर है, तो वो होता है हमारा क्या होता है, पैनल होता है। उस पैनल के अंदर भी बस बार लगे होते हैं। उस पैनल के अंदर भी, जैसे कि ये हमारा हो गया आर वाई बी तीन फेस हो गया, एक पैनल यहाँ पर लगा लगा देते हैं, एक पैनल यहाँ लगा देते हैं, एक एक पैनल यहाँ लगा देते हैं, ठीक है, एक पैनल यहाँ लगा दिए। अब देखिए इनकमिंग जो होगी, यहाँ से इनकमिंग हो गई, यहाँ से इनकमिंग हो गई, तो यहाँ से देखिए आउटगोइंग, आउटगोइंग जो होगी, जो ट्रॉली होती है इसमें, इसमें क्या होती है, ट्रॉली होती है, सर्किट ब्रेकर होता है, तो वहाँ से, ठीक है ना, वहाँ से क्या होता है, इसमें ट्रॉली में आता है लाइन, और यहाँ से लाइन ट्रॉली में आया, ट्रॉली से फिर निकल करके लाइन चला जाता है कहाँ, एक सर्किट पर। तो ये एक सर्किट का हमारा हो गया फीडर, ठीक है ना, एक सर्किट का ये फीड फीडर यहाँ से बनता है, तो फीडर बन करके यहाँ लाइन जाती है। यही सिस्टम इसमें भी होता है, इसमें भी होता है। बात समझ नहीं आई? तो देखिए ये बस बार, यहाँ पर जो बस बार पर प्रयोग करते हैं, यहाँ पर हम भी, हम क्या करते हैं, वर्गाकार बस बार, आयताकार बस बार, या हम लड़ीदार चालक का बस बार यूज कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर लड़ीदार चालक का यूज न करके हम क्या वर्गाकार और आयताकार बस, बस बार यूज करते हैं, ठीक ना। हम लड़ीदार चालक का बस बस बार हम कहाँ यूज करते हैं, जो पावर हाउस होता है उसी के अंदर, ठीक है। और कहीं आवश्यकता होती है तो कर लेते हैं ना, वरना हम नहीं करते हैं। क्लियर हो भाई? तो ये हो गया बस बार, ठीक है। हमें जहाँ तक मुझे लगता है कि आपको ये बस बार समझ में आ गया होगा कि बस बार होता क्या है। ठीक है, आइए चलते हैं हम लोग आगे। दूसरा आता है इंसुलेटर। दूसरा क्या आता है? इंसुलेटर। इंसुलेटर क्या होता है? ये पिन टाइप का इंसुलेटर, पिन टाइप या डिस्क, ये पिन टाइप या डिस्क टाइप के साथ साथ ये पोस्ट टाइप इंसुलेटर भी या ब्रूस प्रारूपी इंसुलेटर यूज करते हैं। कहाँ पर? उपकेंद्र में, ठीक ना। कहाँ पर? उस उपकेंद्र में। क्या करने के लिए? बस बार को स्थापित करने के लिए। अभी मैं बताया था कि ये बे जो होता है, बे में यदि यूज करना है तो डिस्क टाइप इंसुलेटर यूज करेंगे, ये वाला, ठीक है। यदि आपको अभी अभी मैं बताया था कि ये हमारा पोस्ट इंसुलेटर हो गया, ये पोस्ट इंसुलेटर हो गया। जब यहाँ पर यदि हमको लगाना हो तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा पोस्ट पोस्ट इंसुलेटर काम करेगा। और देखिए ध्यान से, जो ट्रांसफार्मर होता है, ट्रांसफार्मर में देखे होंगे तो उसमें ब्रूस टाइप इंसुलेटर यूज करते हैं, ठीक ना। तो ये हमारा हो गया इंसुलेटर। इंसुलेटर क्या होता है आप लोग भली भांति जानते होंगे, यदि नहीं जानते हैं तो जान लीजिए कि मतलब टी डी में पढ़े होंगे इसे। इंसुलेटर क्या होता है? यह विद्युत रोधक होता है जिसमें से धारा प्रवाहित नहीं होती है, धारा को रोकने के लिए इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, पथभंजक मतलब आइसोलेटर, मतलब रास्ता काटने वाला, ठीक है ना। पथबंधक मतलब रास्ता को काटने वाला, मतलब इंग्लिश में कहेंगे तो आइसोलेटर। देखिए यह एक ऐसी संयोजक, संयोजक भंजक युक्ति है जिसका उपयोग, उपयोग शक्ति परिपथों को ऑन ऑफ करने के लिए प्रयोग करते हैं। ये कहाँ प्रयोग करते हैं देखिएगा, जैसे कि ये हमारी हो गई बस बार, सपोज करिए ये हमारी हो गई बस बार। बस बार से हम लाइन को लिए, लाइन के लेने के बाद क्या हुआ कि यहाँ पर हम आइसोलेटर यूज करेंगे। क्या, क्या यूज करेंगे हम? यहाँ पर आइसोलेटर यूज करेंगे। आइसोलेटर यूज करने के बाद तब हम लाइन जाएगी हमारी आगे। तो यहाँ पर आइसोलेटर देखिए, इस चीज़ को मैं इधर घुमा दूँ, इस चीज़ को इधर घुमा दूँ तो ये सर्किट पूरी हो जाएगी, ठीक ना, हो जाएगी ना सर्किट पूरी। और इसी चीज़ को, इसी चीज़ को मैं इधर घुमा दूँ तो ये इधर घूम जाएगा, तो और ये भी इधर घूम जाएगा और ये भी इधर इधर घूम जाएगा, तो सर्किट क्या हो जाएगी, सर्किट क्या हो जाएगी, ओपन। सर्किट क्या हो जाएगा ऐसे देखा जाए तो, ये सर्किट देखा जाए तो यहाँ से ये ओपन हो जाएगा। आई बात समझ में? तो यानी देखें, आप देखें तो यहाँ से क्या समझ में आया आपको, यही बात समझ में आ रहा होगा कि जो सर्किट थी वो ओपन हो चुकी थी, ठीक है ना। तो जो ओपन कर रहा है उसी को आइसोलेटर कहते हैं, ठीक है ना। जो सर्किट को अलग मतलब देखिए एक बार एक बार ऑन किए थे, एक बार इसको उल्टा कर दिए तो ऑफ हो गया था, ठीक है ना। ये कहाँ करते हैं, जब लाइन कहीं कहीं भेजते हैं तब, या कहीं लाइन से लेते हैं तब उसका यूज करते हैं, ठीक है। अभी इसको हम अच्छी तरीके से जानेंगे, बस ये थोड़ी थोड़ी फंडामेंटल जान रहे हैं कि यह किस लिए, कहाँ प्रयोग करते हैं, किस लिए प्रयोग करते हैं, ये होता क्या है, थोड़ा थोड़ा जानते रहें बस। देखिए परिपथ भंजक जो होता है वो क्या होता है, तो सर्किट क्या है, पावर हाउस में यानी उपकेंद्र में परिपथ को काटने या जोड़ने के लिए प्रयोग करते हैं। सर्किट ब्रेकर जो होता है परिपथ को बंद करने या चालू करने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक ना, ये सर्किट ब्रेकर होता है। और देखिए फ्यूज जो होता है यह एक ऐसी युक्ति है जो शॉर्ट सर्किट कंडीशन में परिपथ को की सुरक्षा करती है, इसको सेव करने वाला काम करता है, ठीक ना। और ये ट्रांसफार्मर क्या होता है, यह एक ऐसी युक्ति है जो वोल्टेज को स्टेप अप या स्टेप डाउन करता है। सारी बातें आपको पता है थोड़ी थोड़ी, ठीक है ना। उपयंत्र क्या होता है, उपयंत्र ट्रांसफार्मर क्या होता है, यानी ऐसा ट्रांसफार्मर जो क्या करता, क्या करता हो, वोल्टेज या करंट को मापता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उपयंत्र ट्रांसफार्मर कहते हैं। तो यानी सूचक मापक यंत्र जो क्या है, रिले की द्वारा द्वारा जो सॉरी रिले की जो धारा होती है उसकी सीमा को बढ़ाने के लिए, रिले की धारा सीमा को बढ़ाने के लिए सीटी या, या, या पीटी का यूज, वोल्टेज हो की सीमा बढ़ाने के लिए पीटी का यूज करते हैं, ठीक है। तो ये होता है, यानी जो पावर हाउस होता है, पावर हाउस में जो सी सी टी होती है वो करंट का मापती है, जो पीटी होती है वो वोल्टेज को मापती है, ठीक है ना, ठीक है। अब देखिए ध्यान से, रक्षण युक्ति, रक्षण युक्ति मतलब क्या होती है, रक्षण रिले, ये रिले, रिले जो होता है, एक मिनट, रिले क्या होता है, विद्युत दोष यानी परिपथ में आने, आने पर, विद्युत दोष परिपथ में आने पर सर्किट ब्रेकर को सूचित करता है। ये क्या करता है, परिपथ को, यानी कोई, कोई भी सर्किट है उस सर्किट में फॉल्ट आई है तो उस फॉल्ट को रिले क्या करता है, सूचित करता है और सर्किट ब्रेकर ऑन हो जाता है और सर्किट को ब्रेक कर देता है, ठीक है। सर्किट ब्रेकर का काम ये होता है, सूचना मतलब सॉरी रिले का काम ये होता है कि सर्किट ब्रेकर को सूचना देना, और सूचना देने पर और सर्किट ब्रेकर का काम होता है कि उस सर्किट को काट दो, हाँ, और काटने का काम करता है, और, और फिर आवश्यकता पड़े तो उसको जोड़ दे मैनुअली, ठीक है ना। और कंट्रोल केबल क्या होती है, यह उस सब स्टेशन जो होता है, सब स्टेशन में केबल, केबल जो होता है जो प्रयोग करते हैं, सब स्टेशन में जो केबल होता प्रयोग करते हैं कंट्रोल के लिए, उसे कंट्रोल केबल कहते हैं, ठीक है ना। और ये ट्रंच में से होकर जाती है, ट्रंच में से होकर जाती है। ट्रंच मतलब होता है कि गड्ढा, जो नाली बनी होती है इसी को ट्रंच कहते हैं, जिसके अंदर से केबल जाती है, सारी केबलें लेके जाते हैं, ठीक है ना, उसी को ट्रंच कहते हैं, ठीक है। अब देखिए लाइटनिंग अरेस्टर क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। तो लाइटनिंग अरेस्टर क्या होता है, देखिए ये आकाशीय बिजली से सुरक्षा करने के लिए प्रयोग करते हैं, ठीक ना। आकाशीय बिजली से सुरक्षा करने के लिए प्रयोग करते हैं। जैसे ही लाइटनिंग अरेस्टर पर कोई आकाशीय बिजली, सॉरी जो लाइन चालक होता है उस पर उस पर क्या होता है कि आकाशीय बिजली गिरती है तो क्या करता है लाइटनिंग अरेस्टर उस, उस जो अधिकतम वोल्टेज होती है उस वोल्टेज को क्या करता है, ग्राउंड कर देता है, ठीक है। यानी जो आकाशीय बिजली होती है उससे सुरक्षा करता है, ठीक है ना। अब देखिए थोड़ा सा हम लोग तो इसमें तो थोड़ा सा ऑल ओवर जाने, ऑल ओवर जाने कि मतलब इसमें कितनी युक्तियाँ प्रयोग करते हैं, तो यह थोड़ी मोड़ी युक्तियाँ के हम नाम लिख दिए हैं, जितना कि आप एग्जाम में लिख करके अच्छे नंबर ला सकें, हम इतने ही बस थोड़ी सी चीज़ें हम लिखे हैं, ठीक है। और वैसे भी और बहुत सी युक्तियाँ होती हैं तो उन सार, सारी युक्तियों के बारे में हम लोग न, हम नहीं लिख पाए हैं, क्योंकि यदि मैं लिखता तो ये वीडियो बहुत लंबा होता और प्लस उतना आप एग्ज़ाम में भी नहीं लिख पाएंगे, ठीक है। जितना एग्ज़ाम में आप लिख सकते हैं मैं उतने ही सारे उतने ही वीडियो को सॉरी उतने ही मटेरियल को ले लेके आया हूँ कि इतना लिख दीजिए आपके लिए पर्याप्त रहेगा, ठीक है। तो चलिए, आशा है कि मुझे आप लोग ये वीडियो समझ पा रहे होंगे, ठीक है। जो कंटेंट दे रहे हैं वो एक्चुअल में आपके लाभदायक होगा आपके लिए, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं मोस्ट इम्पॉर्टेंट बातें जो हम पावर हाउस में जो होता है सिंबल सिंगल लाइन डायग्राम जो बनाते हैं उसमें यूज करते हैं। तो सर्किट को देख कर पावर हाउस पर जाएंगे तो उसका सिंगल लाइन डायग्राम देखकर कैसे जानेंगे कि कहाँ पर कौन सी चीज़ें लगी होती है, उसी के लिए हम बताएंगे, ठीक है ना। तो देखिए पावर हाउस पर जाएंगे तो आपको एक ऐसी संरचना दिखाई देगी, तो इसका मतलब होता है कि वो पीटी है, वहाँ पर पीटी लगी है। ऐसी संरचना जहाँ पर दिखाई देगी उसको आप कहेंगे कि सीटी है, यानी करंट ट्रांसफार्मर है, ठीक ना। और ऐसी संरचना जहाँ दिखाई देगी आप उसको, उसको, उसको कहेंगे वो लाइटनिंग अरेस्टर है। और ये, ये देखिए जो होता है ये, ये, ये सिंबल या ये सिंबल, तो इसको कहते हैं ट्रांसफार्मर। ये थ्री फेज ट्रांसफार्मर, ये टू फेज ट्रांसफार्मर, हाँ वो कह सकते हैं कि सिंगल फेज ट्रांसफार्मर, ठीक है। और देखिए ये होता है सर्किट ब्रेकर का, ये भी सर्किट ब्रेकर है, ये भी सर्किट ब्रेकर है, जो जो आप इच्छा करें बनाइए। ये देखिए आपका फ्यूज का सिंबल है, ठीक है ना। और ये क्या है, एल टी लाइन, ये एल टी लाइन में जो T P I C, हाँ, टी पी I C प्रयोग करते हैं वो उसका सिंबल है, ठीक है ना। तो देखिए एल टी लाइन होता है तो एल टी लाइन में जो टी पी I C प्रयोग करते हैं इसका नाम होता है triple pole with neutral iron clad switch, बस समझ ना, इसका नाम ये होता है। और ये देखिए ये हमारा होता है बस कपलर, यानी एक बस बार यहाँ पर है, एक बस बार यहाँ पर है, तो इन दोनों बस बार को जोड़ने के लिए जिस युक्ति का प्रयोग करते हैं उसे हम बस कपलर कहते हैं। यानी दो बसों को जोड़ने के लिए जिस युक्ति का प्रयोग करते हैं उस युक्ति को हम कहते हैं बस कपलर। बात समझ आई?
ये होता है बस कपलर। तो देखिए यहाँ पर ये सर्किट ब्रेकर तो आपको समझ में आ गई थी। ये होता है लाइन साइड, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है लाइन साइड आइसोलेटर और बस साइड आइसोलेटर में अंतर क्या होता है। देखिए लाइन साइड आइसोलेटर जो होती है उसकी अर्थिंग करते हैं और बस साइड आइसोलेटर जो होती है उसकी अर्थिंग नहीं करते हैं, ठीक ना। यानी बस लाइन साइड मतलब क्या, ये हमारी बस बार है और यहाँ से इनकमिंग आ रही है, तो यहाँ पर जो आइसोलेटर प्रयोग करेंगे, तो यहाँ पर जो आइसोलेटर प्रयोग करेंगे इसका हम अर्थिंग करेंगे। क्या करेंगे, अर्थिंग करेंगे। और देखिए यहाँ से जो लाइन जा रही है तो यहाँ पर जो आइसोलेटर प्रयोग करेंगे तो यहाँ पर इसकी अर्थिंग नहीं करेंगे। तो ये हमारा हो गया बस साइड आइसोलेटर और ये हो गया लाइन साइड आइसोलेटर। यानी जो लाइन के साइड में लगे होते हैं उसे लाइन साइड आइसोलेटर कहते हैं, जो बस साइड में लगे होते हैं उसे बस साइड आइसोलेटर कहते हैं। लाइन साइड आइसोलेटर की अर्थिंग करना अनिवार्य होता है, जो यहाँ करके मैं दिखाया हूँ, ठीक है। और बस बस साइड आइसोलेटर में अर्थिंग करना अनिवार्य नहीं होता है, ठीक ना। तो ये, ये देखिए इस सिंबल में ये अर्थिंग करके दिखा दी गई है, ठीक है। और देखिए बस साइड आइसोलेटर में इसकी अर्थिंग नहीं की गई है, आई बस में। तो देखिए ये था आज का वीडियो। आज के वीडियो हमें आशा है कि आपको बहुत अच्छा लगा होगा, और यदि अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलें, और प्लस अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए, और हो सके जितना अधिक हाँ चैनल को सब्सक्राइब करें और आप लोग करवाएं भी, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोग से मिलेंगे पावर हाउस का जो इंटरनल सॉरी मतलब इंडोर पावर हाउस होता है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इंडोर आउटडोर ये सब पावर हाउस है, पावर हाउस है ना, तो उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इंडोर के पावर हाउस के बारे में हम लोग देखेंगे, ठीक है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू.